अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं बिलाल ज़फ़र, आप देख रहे हैं Hamara Canada। आज की वीडियो में आपकी रहनुमाई करूंगा मैं Canada में गवर्नमेंट की तरफ से मिलने वाले बेनिफिट्स के हवाले से, क्योंकि कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग रहती है लोगों को कि Canada में लोगों को सिर्फ चाइल्ड बेनिफिट्स मिलते हैं, यानी उन फैमिलीज़ को जिनके बच्चे होते हैं उनको चाइल्ड बेनिफिट्स मिलते हैं। तो मुझे Canada आए हुए अब तो आठ महीने माशाल्लाह हो गए हैं, तो मैं आपको बताता हूँ कि मुझे क्या-क्या मिलता है। ये दुरुस्त नहीं है कि सिर्फ चाइल्ड बेनिफिट्स मिलते हैं, क्या-क्या मिलता है, कितना मिलता है, वो सारा आपको आज की इस वीडियो में पता चलने वाला है। लेकिन सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि अब अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को एक थम्स अप देकर मेरी हौसला अफजाई कर दें। तो ये जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये गवर्नमेंट ऑफ Canada का चेक है, मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखें तो इस पर लिखा हुआ है G S T H S T credit. तो इस तरह के जो चेक्स हैं ना, ये हमें आते हैं इस तरह के खाकी कागज़ में और ये बाय पोस्ट आ जाते हैं। अगर आप ऑप्ट करते हैं इसके लिए तो आपके बैंक में डायरेक्टली डिपॉजिट भी हो जाते हैं ये, बल्कि हर दफ़ा जब ये आता है तो साथ ही इसे एक स्लिप निकलती है जिसमें लिखा होता है कि अगर आप चाहते हैं कि हम आपको डायरेक्ट डिपॉजिट कर दें तो चाहे आप Canada में हैं या आप कहीं बाहर गए हुए हैं, आपका चेक वक्त पर ख़ुद ब खुद आपके अकाउंट में डिपॉजिट हो जाएगा। तो वो ऑप्शन भी होती है, बड़ी आसान होती है, तो वो भी आप कर सकते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं कि Canada में किस किस किस्म के बेनिफिट्स मिलते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो चाइल्ड बेनिफिट है, आप गूगल भी कर दे कर सकते हैं, कोई इसमें ढकी छुपी बात है नहीं। चाइल्ड बेनिफिट्स वैसे तो डिपेंड करता है कि आपकी फैमिली की इनकम कितनी है, उसके हिसाब से तय होता है, लेकिन जनरली आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं एक बच्चे के लिए लगभग सेवन हंड्रेड डॉलर्स canadian। अच्छा, ये जो चाइल्ड बेनिफिट है इसके अलावा आपको जो कुछ मिलता है वो मैं आपको बताता हूँ। एक मिलता है, जैसे मैंने अभी आपको चेक दिखाया था, इस पर लिखा हुआ था G S T H S T credit. इसके अलावा मिलता है क्लाइमेट चेंज इंसेंटिव करके कुछ नाम होता है उस चेक का, और इसके अलावा एक ट्रिलियम बेनिफिट होता है। तो ये जो बाकी मैं आपको दीगर किस्म के चेक्स बता रहा हूँ, जैसे G S T H S T हो गया या क्लाइमेट चेंज या ट्रिलियम बेनिफिट, इस तरह के जो चेक्स आते रहते हैं, इनकी अमाउंट्स क्या होती हैं? इनकी अमाउंट्स वेरी करती हैं। समटाइम्स एक सौ पंद्रह डॉलर का चेक होता है, कभी टू फोर्टी एट डॉलर्स का चेक होता है, कभी शायद टू थर्टीन या टू थर्टी वन डॉलर्स का चेक होता है, कभी डेढ़ सौ डॉलर्स का चेक होता है। मतलब ये जो बाकी मैं आपको अमाउंट्स बता रहा हूँ, मतलब इस महीने जो आए थे माशाल्लाह, they were around, if I am not wrong, yes I am not wrong, आप कह सकते हैं कि ये ये सम अप कर सकते हैं 500 canadian डॉलर्स तक। लेकिन ये हर महीने नहीं होता, किसी महीने थोड़े कम होते हैं, किसी महीने 500 तक भी हो सकते हैं, किसी महीने कितने होते हैं, किसी महीने कितने होते हैं, लेकिन आते रहते हैं ये वाले भी। कहने का मकसद ये है कि ये जो बेनिफिट्स हैं, इन बेनिफिट्स के लिए सब फैमिलीज इंटाइटल्ड होती हैं। ख़ासतौर पे child benefits की बात करूँ तो जिनके भी बच्चे हैं वो इंटाइटल्ड होते हैं इन बेनिफिट्स के लिए। हाँ, ये ज़रूर हो सकता है कि अगर आप एक सर्टेन लेवल से ज़्यादा इनकम है आपकी तो निस्बतन कम आपको बेनिफिट मिलेगा, लेकिन ये मिलता ही मिलता है। अच्छा, अब एक ये पर्सपेक्टिव है, कभी कभार कमेंट्स में भी मैं पढ़ता हूँ कि बिलाल भाई ये एक सदक़े की तरह है और आप हुकूमत से इमदाद ले रहे हैं, आपको इतना प्राउड फील नहीं करना चाहिए। मैं ऐसे लोगों को ये बताना चाहूँगा कि you only realize what living in Canada is once you are here, क्योंकि Canada में आप जितना भी कमा रहे हो, यहाँ का लिविंग एक्सपेंस इतना ज़्यादा है कि आपको इन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। और ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि कोई शर्म की बात है, क्योंकि this is a genuine sign of care and respect from government to every person who is either a permanent resident or a citizen. तो ये प्रिविलेजेस हैं जो इस चीज़ के साथ एसोसिएटेड हैं और ये गवर्नमेंट खुद अपनी मर्ज़ी से करती है एंड इसकी बहुत ज़रूरत होती है न्यू सेटलर्स को ख़ास तौर पे, क्योंकि मान लीजिए अगर आपके दो बच्चे हैं तो आपका इजीली या तो ग्रोसरी उतने पैसों में हो जाएगी या आपका रेंट उतने पैसों में हो जाएगा। अब मैं जानता हूँ कुछ लोग ये भी कमेंट्स करते हैं कि ये जो बच्चे पैसे होते हैं ये आपके बच्चों के बेनिफिट्स होते हैं, ये आपको इसको ग्रोसरी और रेंट नहीं सोचना चाहिए। तो मैं समझता हूँ कि ये इतना फजूल आर्ग्यूमेंट है कि इसकी जवाब भी देने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी just for the sake of response मैं ये कहना चाहूँगा कि माँ बाप से बेहतर उनके बच्चों का खैर ख्वाह कोई नहीं होता। अगर फ़र्ज़ करें कि बच्चों के फोर्टीन हंड्रेड डॉलर्स आपको मिल रहे हैं, इसका ये मतलब नहीं है कि उसके आपको बच्चों को कैंडीज़, टॉफ़ीज़, चॉकलेट्स लेकर देनी है, आपने सारों के उनको टॉयज़ लेकर देने हैं, टॉयज़ की भरमार कर देनी है, ऐसा उनको बना देना है कि जिस चीज़ पर हाथ रखें उनको मिल जाए ज़िंदगी में और उनकी हर ख्वाहिश पूरी हो। अगर आप ऐसा करते हैं, अगर आप ये सोच रखते हैं कि आपको जो child benefits मिल रहे हैं बस आपने टोटल उससे बच्चों की इस तरह की चीज़ें आपने पूरी करनी है, तो आप अपने बच्चों को स्पॉइल कर देंगे। बच्चों को शेल्टर प्रोवाइड करना, बच्चों की निगहदाश्त करना, बच्चों को आउटिंग्स पर लेकर जाना, बच्चों को अच्छा खाना खिलाना, ये सारी चीज़ें हमें इवन child benefits ना भी मिलें This is ingrained in us, we know as parents, ये खुद से आता है, ये किसी को समझाने की ज़रूरत भी नहीं है। This is one of the things that pulls people towards Canadian immigration. ख़ास तौर पे लोग Permanent Residence लेने की कोशिश करते हैं और सिटीजन्स बनने की कोशिश करते हैं, सोचते हैं कि उनको बेनिफिट्स मिलेंगे, तो ये बेनिफिट्स हैं। लेकिन साथ ही साथ अगर मैं कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस करूं कि आपकी बचत कितनी हो जाती है, तो एक सिंपल सी बात आप याद रखिएगा कि मैं आपको बता देता हूँ कि एवरेज ख़र्च क्या होता है आजकल एक चार बंदों की फैमिली का, जिसमें एक हस्बैंड वाइफ और दो बच्चे हैं। तो एवरेज ख़र्च आपका, अगर आपने गाड़ी भी रखी हुई है तो तकरीबन पौने पाँच हज़ार कैनेडियन डॉलर्स है। पौने पाँच से पाँच, it would be safe to say पाँच हज़ार कैनेडियन डॉलर्स है। तो ये जो पाँच हज़ार कैनेडियन डॉलर्स है, ये अगर आपके कोई बच्चे नहीं हैं तो सिर्फ अगर मियाँ बीवी आ रहे हैं तो उन उनका हो सकता है थोड़ा सा कम हो जाए, उनका आप मान लीजिए चार हज़ार ख़र्चा है। अगर खाली मियाँ बीवी हैं तो चार हज़ार ख़र्चा है और अगर फैमिली है पूरी तो पाँच हज़ार डॉलर्स ख़र्चा है। अब अगर खाली मियाँ बीवी हैं तो जिस किस्म की जॉब्स आपको शुरू में मिलती हैं उसमें टैक्सेस कटने के बाद रहता इतना है कि आप समझ लें कि two thousand Canadian dollars per person. तो जब तक दोनों बंदे काम नहीं करेंगे तब तक आप का बेसिक सर्वाइवल भी मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि जब तक आपके बच्चे नहीं हैं तो आपको चाइल्ड बेनिफिट भी नहीं मिलेगा। अगर आपके बच्चे हैं तो फिर ये आपके लिए आसानी हो जाती है कि दोनों पेरेंट्स में से एक पेरेंट घर में रह सकता है और दूसरा पेरेंट अर्न कर सकता है और you get to manage all your expenses. हाँ, अगर नसीब से, मुक़द्दर से आप को बहुत अच्छी जॉब मिल जाती है तो फिर आप उसमें बचत भी कर सकते हैं। लेकिन एक बात याद रखिएगा कि Canada में रहने के बारे में, कि Canada में अगर आप शहरियत हासिल करना चाहते हैं तो इसका आपको लॉन्ग टर्म बेनिफिट होने वाला है। यहाँ पर वो सीन नहीं है कि आपने चंद सालों में इतने पैसे जोड़ लेने हैं कि बैक होम जाकर एक बड़ी सी आपने एक हवेली बना लेनी है। यहाँ की immigration लेने का माइंडसेट ये है कि आपने एक हाई क्वालिटी लाइफस्टाइल जीना है, हाई स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग जीना है, with integrity, respect and all human rights, with a sense of freedom, respect for humanity और पीस ऑफ माइंड। तो ये चीज़ें हैं, अपने जहन में रखिएगा। अब आपको लगता है कि आपको Canada आना चाहिए तो ज़रूर अप्लाई करें। और अगर आप मुझसे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो मेरा नंबर WhatsApp का डिस्क्रिप्शन में गिवन है, मुझसे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। थोड़ा वक्त लगता है मुझे रिस्पॉन्ड करने में, लेकिन इवेंचुअली मैं करता हूँ। कमेंट्स में माशाल्लाह ज़रूर लिख दीजिएगा। ये भी बताइएगा कि ये वीडियो आपने दुनिया के किस कोने से देखी है। आपसे मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।